पूर्वा फालगुनी नक्षत्र में तीन बज़कर 25 मिनट तक चलते रहेंगे पूर्वा फालगुनी नक्षद्र में प्रवेष कर जाएंगे। पूरी और सुक्र की इस्थिति अन्कूल रही तो पूर सफल होंगे। चंद्रमा आज भी पूरे दिन सिंह राशी में ही चलते रहेंगे। जिसके राशी स्वामी सूर्य देव हैं। कारात्मक विचारों में कमी आएगी और सामाजिक सहीयोग बना रहेगा। आज से बुद्ध का राशी परिवर्तन अपनी उच राशी कन्या राशी से तूला राशी में हो चुका है। अतह तूला राशी में बुद्ध, सुक्र और ब्रिहस्पति की यूती कुछ दिनों तक बनी रहेगी। जिसका मीला जुला प्रभाव प्रतेक राशीयों पर उनके अपने कारकों और महादशा के अंसार पड़ता रहेगा। मेश राशी वाले जात्कों को कारे छेदर की अनकूलता मन मताविक बनी रहेगी। नमीन रिष्टों का निर्माण होगा। लाभ के नए अवसर सामने आएंगे। साजेदारी सफल रहेगी। बच्चों की जिम्मेदारियां पूरी होगी और आठिक लाभ होग सहयोग मिलत रहेगा। मगर कुछ मामलों में आज का दिन चिंता को बढ़ाने वाला होगा। योजनाएं बलवती होगी लेकिन काम करने की गति प्रभावित होगी। आल्ला से और पहल करने में कमी संभावित हैं मगर अध्यान अभ्यापन में सहयोग मिलता रहेगा। विध्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा। खान पान में सावधानी बरतें और पूरानी दिकतें फिर से शुरू हो सकती हैं। साथ ही वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा। को लागू करने में प्रद्योगी भावना दिक्सित होगी और कुछ रुके हुए काम भी संपंध हो सकते हैं। नीजी निवेश के लिए समय अनकूल है। ग्रिहोपयोगी वस्तों में बृद्धी होगी। बच्चों के विशे में आदमिस्वास बढ़ेगा और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन निकूल रहेगा। अध्यन अध्यापन में सहयोग और सफलता मिलेगी। सामाजी प्रतिष्ठा बरकरार रहेगी। मगर स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें। मिथुन दासी वाले जात्मों को अपनी दिठिच्चा सकती और आत्मिस्वास का पूरा सहयोग मिलता रहेगा। कारी और जनाओं को सुचारू ठांग से पूरा करने में परिवारी जनों और सहयोग्यों के प्रिरणा मिलती रहेगी। नई कारी और जनाओं के प्रस्ताव अध्यापन में सफलता मिलेगी, सासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा। किसी महत्पूर्ण काम के पूरा होने से सामाजी प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी और नीजी संबंध प्रगाड होंगे। जनाओं के प्रस्तावल ही आ सकते हैं, नीजी निवेश के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा। पारिवारिक दाईत्यों में मानसिक दबाव महसूस होगा। बिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा होगा। भावनावत्मक विस्तों में उतार चड़ाव अधिर संबंदों का ख्याल रखें और साथ संबंदी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए। साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं। सिंग रासी वाले जात्कों के लिए आज का दिन आपके रिच्छा सकती और आत्म विश्वास को बढ़ाने वाला होगा। रचनात्म क्रिया सील्ता बनी रहेगी। महिला बर्ग से लाव और आर्थिक इस्तिती आपके महनत और क्रिया सीलता के उपर निर्भर करेगी। का दिन अच्छा रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी बुजुर्गों का आशिरवाद और पारिवारी क्रेणा बनी रहेगी मगस्वास संबंधी आउसक साउधानी बनाए रखे कन्यारास के जात्कों के लिए अनावसक धन खर्च और नकारात्मक विचारों के उतार चड़ाव का संकेत मिलता है मगर ब्यावसाईक उन्नदी का दव और आठिक लाव को बढ़ाने वाला होगा मित्रों और सहयोगियों से सकारात्मा फिरना मिलती रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है साजेदारी लावधायक रहेगी विरोधियों से सावधानिय पेक्षित है आर्थिक और व्यावसाइक मामलों में विवाद भी संभव है अध्येन अभ्यापन के लिए आज का दिन सामान रहेगा प्रयास जारी रखें खान पान में सुधार और पेट संबंधी समस्याओं से सावधानिय पेक्षित है तुला राशी के जात्कों को आर्थिक लाव की इस्तिती बनी रहेगी और आय संबंधी नए बिकल्प तयार होंगे चंद्रमा का सुकर के नक्षत में होना सही जोगी प्रिष्ट भूमी तैयार करेगा मगर अपनी कारी ओजनाव में सावधानिय पेक्षित है नई कारी ओजनाव के प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें सरकारी विवाद और उचित विशा निर्देश में रुकावट संबावित है किसी विशा को लेकर प्रतिष्ठा का प्रश्न ना बनाएं हलाक कि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा शिच्छा प्रतियोगिता के छेत्र में सफलता संबावित है वाद विवाद और नकारातनों विचारों वाले व्यक्तियों से दूर रहे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा बिच्छिक रासी वाले जात्कों की कारेच शिचर के प्रतिसक रियता बढ़ेगी और नई कारी वजनाओं के एश्री जन की मानसिक्ता बनी रहेगी कारेच शिचर में अविकारियों का सही योग मिलता रहेगा संबंधित मामलों में यात्रा भी संभावित है रूके हुए काम संपन्ध होंगे व्यावसाई की योजिनाओं के नए प्रस्ताव सामने आएंगे और उसमें निवेश लावरायक रहेगा हलाकि नीजी जीवन में सवहाद कुन माहौल बिक्सित होगा संतान संपन्धी मामलों में खर्च मगर नए रिष्टे का प्रस्ताव मिल सकता है फारिवारी क्रिणा मिलती रहेगी नकारात्मक विचारें वाले लोगों से दूरी बना कर रखें और दिन चर्या में खान पान को संतुलित रखें धनुराशी वाले जातक कारे छेतर में अनकूल महसूस करेंगे मगर स्वास संपन्धी सावधानी रखनी चाहिए चंद्रमा के सुक्र के नक्षतर में चलने से अधूरे पड़े कामों को निक्टाने के प्रतिचिंता लगी रहेगी और रचनात्मा प्रयास सावधानी रखें हलाक यार्थिक पक्ष मजबूत रहेगा ब्यावसाइक मामलों में आपका काम सुचारू धंग से चलता रहेगा साजेदारी के कामों के लिए आज का दिन अनकूल है विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा संतान पक्ष से सुखत समाचार मिल सकता है नीजी समन्द प्रगाड होंगे और पारिवारिक दायत की पूर्थी होगी मकर राशी वाले जात्मों के मानसिक भ्रम का दौर समाप्थ होगा और ब्यप्दिगत प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी चन्द्रमा के आठवे घर में चलने की वज़े से मन में अनावसक चिन्ता कुछ कामों में रुकावत और भैगरसता के साथ साथ नकारात्मक बिचारों का उठना और मधूर संबंदों में कमी सम्भावित है सिच्छा प्रतियोगिता में सहयोग मिलेगा अपने स्वास पर आवसक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं कुम रास के जात्मों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आठिक पक्ष के विकास और साजेदारी के प्रति सहयोग मिलेगा ब्यावसाई का अनकूलता बनी रहेगी दिठ विश्वास और कारे छमता में ब्रिद्धी योगी सासन सत्ता बाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा बिरोधियों से सावधानी अपेक्षित है साजेदारी लावधायक रहेगी सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत करनी पड़ेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा परिवार में हर्स और प्रसन्दा का माहौल बना रहेगा मगर स्वास संबंधी सावधानी अपेक्षित हैं और वाहन सावधानी से चलाएं मीन राशी वाले जात्कों के लिए स्वास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए और नगारात्मक विचारों के प्रती मानसिक्ता बनी रहेगी मानसिक संतुष्टी में कमनी के साथ आथिक लेन देन के प्रती भी सावधानी अपेक्षित है ब्यावसाइक लाव मिलने से मन में उत्साह और कारी और जिनाव को बढ़ाने की प्रेरणा मिलेगी मगर अधिक जोखिम वाले काम मुचित नहीं होंगे निजी पारिवारिक रिष्टों में सावधानी अपेक्षित है सरकारी कामकाज से लाव संभव है विद्यातियों के लिए आज का समय संहर सुहरा हो सकता है प्रयास जारी रखें और आपसी संबंधों में वधूरता काइम रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाये